ही वाट्सअप टेगी पीपल सैम हीर सो गई आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ टॉफ फाइब एमाई वाई 10 मोडिफाइड थीम्स पॉर एनी साउमी डिवाइस के बारे में यह सारे थीम्स काफी एट्रैक्टिव हैं आपको इन थीम्स को एक बार जरू ट्राइ करना चाहिए तो बिना टाइम वेश्ट करें वीडियो को सुरू करते हैं तो गई लिस्ट का फर्ष्ट थीम है बैकूल एट्ज तो यहां पर कुछ इस टाइप का देखने को मिल जाता है तो सिंप्ली से अप लाई करते हैं अप लाई करने के बाद लॉक स्क्रीन क कुछ इस टाइप का देखने को मिल जाता है उपर की तरफ टेट अंट टाइम देखने को मिल जाता है नीचे की तरफ डायलर और एंड कैमरा का सॉटक प्रस फोल्व हेले को मिल जयू जाता है यस तीम के साथ कुछ-कुछ एपस में बूर्व मैसेज incidents में आप play store change मिल जाता है and whatsapp change मिल जाता है so guys notification panel भी आपको अलग design में देखने को मिल जाता है यहाँ सभी toggles अलग design में मिल जाते है and volume slider भी change मिल जाता है so guys इस video में जो भी themes दिखाऊंगा उनका कुछ ना कुछ change रहेगा क्योंकि यह सब modified themes है so guys settings में भी कुछ change देखने को मिल जाता है यहाँ green icons and white background मिल जाता है इस themes में आपको status bar and volume panel भी change मिल जाता है so guys आप इस theme को एक बार जरूर ट्राई करना so guys list का second theme है west digidats dt so guys यहाँ पर कुछ इस type का देखने को मिल जाता है so guys simply से apply करते हैं apply करने के बाद lock screen कुछ इस type का देखने को मिल जाता है lock screen पर काफी cool design मिल जाता है यहाँ पर आप date and time देख सकते हो next यहाँ पर music control करने का option मिल जाता है next इसमे pattern lock का design change मिल जाता है next setting के icon पर tap करने पर setting open हो जाता है यहाँ से आप अलग-अलग settings try कर सकते हो and अपने lock screen को customize कर सकते हो next यहाँ पर dialer and camera का shortcut मिल जाता है जिसे आप try कर सकते हो lock screen open करने के बाद desktop पर date and time widget change मिल जाता है and इस पर tap करने के बाद यहाँ पर clock application का interface change मिल जाता है so guys icons कुछ इस type का मिल जाता है dialer change मिल जाता है messaging app change मिल जाता है कुछ और apps में change मिल जाता है like play store interface change मिल जाता है and whatsapp interface change मिल जाता है and guys यहाँ आप देख सकते हो notification panel change मिल जाता है and साथ ही साथ brightness slider भी change मिल जाता है settings open करने के बाद यहाँ पर सब कुछ change मिल जाता है यहाँ इसमें आपको recent बार भी change देखने को मिल जाता है and last status bar and volume panel change मिल जाता है so guys list का third theme है flat pixel light so guys यह theme pixel launcher से थोड़ा बहुत inspired है so guys यहाँ पर कुछ इस type का देखने को मिल जाता है तो simply से apply करते है apply करने बाद lock screen आप देख सकते हो totally change मिल जाता है उपर की तरफ date and time and google का logo देखने को मिल जाता है जो कि ऐसे ही design के लिए दिया है इसका कोई use नहीं है and यह tapable नहीं है so guys यहाँ पर आप double tap करोगे तो आपको music control करने का feature सू हो जाता है आप यहाँ से music control कर सकते हो जो कि काफी कमाल का है अगर आप again double tap करोगे तो hide हो जाता है यहाँ पर आप tap करोगे तो clock widget change करने का option मिल जाता है तो आप यहाँ से clock widget change कर सकते हो और guys उपर की तरफ अलग language में green color का लिखा हुआ है तो इस पर आप tap करोगे तो इसका setting open हो जाता है तो यहाँ पर अलग language में लिखा हुआ है तो आप अंधेरे में तीर मारा है और कस्टमाइज करना इस lock screen को और सब्सक्राइब करो ना ब्रो जल्दी से रेट सब्सक्राइब बटन पर टैप करो और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लो ताकि ऐसे वीडियो मिस ना कर सको तो गई नीचे की तरफ कुछ application shortcuts मिल जाते हैं जीने आप try कर सकते हो तो गई lock screen open करने को बाए desktop पर भी same lock screen जैसा date and time widget देखने को मिल जाता है इस theme में आपको live wall way पर देखने को मिल जाता है तूटा हुआ तारा गिर रहा है जल्दी जल्दी भाई के लिए 20 करो 10 के सब्स के लिए तो गई icons चेंज मिल जाते हैं डालर चेंज देखने को मिल जाता है messaging app चेंज देखने को मिल जाता है एंड यहां पर अलग-अलग design में toggles देखने को मिल जाते है नेक्स्ट status bar change मिल जाता है settings में थोड़ा सा change मिल जाता है एंड icons MIUI default theme का ही मिल जाता है लिस्ट का fourth theme है तूती के मार के booty बना देंग पता नहीं क्या लिखा है पढ़ा जाये तो पढ़ लो यहां पर कुछ इस टाइप का देखने को मिल जाता है तो simply से apply करते हैं आप यहां देख सकते हो lock screen change देखने को मिल जाता है यहां पर भी उसी language में कुछ लिखा हुआ है साइद लिखा है subscribe मार के bell icon दबाओ आपका इतना तो मजा करना बनता है ना नीचे की तरफ date and time देखने को मिल जाता है नेक्स्ट यहां पर कुछ short cuts मिल जाते हैं like weather icon पर tap करके आप यहां से weather देख सकते हो music icon पर tap करने के बाद music control करने का feature सो होने लगता है आप यहां से music control कर सकते हो and guys यह notice करा yes visualizer effect जो की देखन में काफी कमाल का लग रहा है next यहां पर tap करने पर कुछ इस type का open होता है and यहां पर कुछ application shortcuts and quick toggles देखने को मिल जाते है calendar पर tap करने पर यहां देख सकते हो कुछ इस design का calendar देखने को मिल जाता है next इस icon पर tap करने के बाद alarm time and वहीं Sam's always checky को subscribe करो लिखा हुआ मिल जाता है basically यह note pad है यहां पर आप कुछ short notes लिख सकते हो so guys lock screen open करने को आप desktop पर अलग design में weather time and date का widget देखने को मिल जाता है and इस में आपको animation देखने को मिल जाता है and guys इस theme में भी आपको live wallpaper देखने को मिल जाता है next icons change देखने को मिल जाता है dialer के साथ कोई change नहीं किया गया है dialer MIY default theme का मिल जाता है notification panel change मिल जाता है status bar design change देखने को मिल जाता है and volume panel change मिल जाता है and last setting में change मिल जाता है यहां पर सभी icons colorful देखने को मिल जाते है so guys list का fifth and last theme है 10x pro so guys यहां पर कुछ इस type का देखने को मिल जाता है यहां quick toggles का features होने लगता है जो की काफी कमाल का feature है and आप यहां से different options ट्राइक कर सकते हो so guys आप यहां setting icon पर tap करके यहां से कुछ settings कर सकते हो so guys lock screen open करने के बाद desktop पर MIY default clock widget देखने को मिल जाता है icons आपको change देखने को मिल जाते है डाइलर change देखने को मिल जाता है and यह डाइलर interface देखने में काफी cool लग रहा है कितना गर्मी है यहां धोती भीगत जाते है कल वारे AC चलाओ ता AC टारा बाप लगा के दिने का AC चलाओ मजे भी करो टेकी होने के साथ साथ सीरियस होकर क्या मिलेगा चार दिन की जिन्दगी है अवे चार दिन के जिन्दगी है यहां है अभाई तह हम झी cinema ले हिए। पैसा वेश्ट होगा सम गोना फननी तो guys notification panel change देखने को मिल जाता है and settings में भी आपको change देखने को मिल जाता है and इसमें सभी icons change देखने को मिल जाता है जो की देखने में काफी attractive लग रहे हैं तो guys क्या मुझे ऐसे थोड़ा सा fun के साथ वीडियो करना चाहिए सभी नहीं सिर्फ अपने साउमी themes के episodes में i button पर poll दे दूँगा आप vote कर देना तो आप भी इन सभी themes को download करो मजे करो ask करो and guys अभी तक मेरे को instagram पे follow नहीं करा तो कर लो वहाँ पर मैं बहुत ही ज़्यादा active रहता हूं and upcoming videos के बारे में बताते रहता हूं तो इधर ही कहीं insta and also हो रहा होगा जाओ follow करो तो guys ये थे top 5 MIY10 modified themes for any sound me devices तो guys अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो please इस वीडियो को like कर दो, share कर दो and अपने इस इंट्रेशन चैनल को please subscribe करो ताकि मैं और भी interesting videos आपके लिए ला सकूँ तो मिलते हैं अपने किसी और interesting video में तब तक के लिए, bye bye guys